नमस्कार। आज हम बात करेंगे out of body experience के बारे में, यानी कि ध्यान के दौरान शरीर से बाहर निकल जाने की विधि के बारे में। अध्यात्म में इस अनुभव का बहुत महत्व है और बहुत से साधक जो ध्यान साधना में गहरे जाते हैं उनको ये अनुभव होता भी है, वो ये अनुभव करते भी हैं। कब होता है हमें इस प्रकार का अनुभव? जब आप योग निद्रा में बहुत गहरे उतर रहे होते हैं, या जब आपकी गहरी ध्यान साधना चल रही होती है, या कई बार साधना के दौरान ही जब आप गहरी नींद में सोए होते हैं या गहरे शवासन में आप लेटे होते हैं, उस दौरान आपको ये अनुभव होता है। और कई बार जब आपका स्थूल शरीर, आपका जो स्थूल शरीर है जब बिल्कुल विश्राम पूर्वक अवस्था में होता है और आपका सूक्ष्म शरीर जिस टाइम चार्ज होता है उस दौरान भी आपको ये अनुभव होता है और, और उस दौरान ज़्यादा होता है। तो ये एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि जब आपका स्थूल शरीर बिल्कुल शांत हो और सूक्ष्म शरीर आपका जिस वक्त चार्जिंग पोजीशन में होगा तब आपको ये अनुभव ज़्यादातर होता है। एक्चुअली क्या होता है कि जब आप साधना करते करते आ, कई बार जब आप ध्यान में बैठे होते हैं किसी खास गहरी स्थिति में, तो आपको ये अनुभव होने लगता है। उस समय आपको डर भी लग सकता है और अपार आनंद भी आ सकता है। आपको ऐसा लगेगा जैसे आप किसी अनजाने रहस्य जगत में प्रवेश कर रहे हैं। आप महसूस करेंगे जैसे आपके पास एक हल्का हवा से बना हुआ शरीर है। आपको अचानक ऐसा लगेगा कि जैसे गर्म पानी से भाप निकलती है, इसी प्रकार आपका वायु शरीर भौतिक शरीर से ऊपर की ओर उठता हुआ बाहर निकल गया है। क्योंकि हमारे सूक्ष्म शरीर का कोई वजन नहीं है, वो एक हवा की तरह ही है, तो इसलिए आपको ऐसी प्रतीति होगी। और फिर आपका ये सूक्ष्म शरीर जिस कमरे में आप बैठे हैं उस कमरे की छत तक ऊंचा उठकर नीचे अपने भौतिक शरीर को देख रहा है और फिर दीवारों को पार करता हुआ ऊपर और ऊपर ब्रह्मांड तक ऊपर उठकर हवा में तैरता हुआ वहां की सैर कर रहा है। आप अपने इर्द गिर्द सुनहरी रोशनी और तेज झरना गिरने जैसी आवाज़ भी महसूस कर सकते हैं। फिर कुछ देर इसी प्रकार आनंद लेने के बाद अचानक आपका चेतन मन सक्रिय हो जाता है और आप भौतिक शरीर की चेतना में वापिस आ जाते हैं। लेकिन जब आप आंख लेकिन अब आप आंख नहीं खोलना चाहते और फिर से वही अनुभव लेने की तीव्र कामना करते हैं। लेकिन आपके प्रयास से तो ऐसा हुआ नहीं था, ये तो स्वयं ही घटित हुआ था, इसलिए अब चाह कर भी ये अनुभव आपको दोबारा नहीं होगा। आप बिस्तर पे पड़े पड़े कामना जरूर करेंगे कि मुझे फिर से वही अनुभव हो, लेकिन अब वो होगा नहीं।
यह अधिकतर अपने आप ही होता है और करने से नहीं होता है, लेकिन हाँ, हम इसके घटित होने में कुछ सहायक कुछ सहायक हेल्पिंग क्रियाएं जरूर कर सकते हैं जिससे कि इस अनुभव के घटित होने में आसानी हो। तो सबसे पहली जो चीज़ आप कर सकते हैं वो है कि आप अपने प्राण शरीर को, अपने ऊर्जा शरीर को, जिसको हम सूक्ष्म शरीर बोलते हैं, जो अलग होता है स्थूल शरीर से, उस अनुभव के दौरान, उसको आप विकसित करें। क्योंकि जितना आपका सूक्ष्म शरीर विकसित होगा, डेवलप होगा, उतना संभावना बनेगी आपके इस अनुभव के घटित होने की। तो आप अपने सूक्ष्म शरीर को कैसे डेवलप कर सकते हैं? ब्रीदिंग एक्सरसाइज से, प्राणायाम से। क्यों? क्योंकि हमारा सूक्ष्म शरीर प्राणों से ही बना है, उसको हम प्राण शरीर भी बोलते हैं। तो जब आप प्राणायाम का अभ्यास करेंगे, कपालभाति, भस्त्रिका, अनुलोम विलोम, इस प्रकार के जब आप प्राणायाम करेंगे या कुछ फास्ट ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करेंगे जिनको करने से आपके शरीर के अंदर ऑक्सीजन का लेवल बढ़े, प्राणों का लेवल बढ़े, तो धीरे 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 आपको इस अनुभव के होने की सुविधा बननी शुरू हो जाएगी। दूसरा, आप कोई ध्यान की विधि का अभ्यास करें, जैसे कि विपश्यना का ध्यान है, ओम का उच्चारण है, या त्राटक का अभ्यास है, योग निद्रा का अभ्यास है। जब आप इस प्रकार की योगिक क्रियाओं का अभ्यास करेंगे तो इन योगिक क्रियाओं के करने से भी आपका सूक्ष्म शरीर डेवलप होगा, उसमें ताकत आएगी और धीरे-धीरे संभावना बनेगी कि आपको इस प्रकार का अनुभव घटित हो। इसके अलावा मैं आपको एक बहुत ही सरल एक ध्यान विधि जो आपको आउट ऑफ बॉडी का एक्सपीरियंस करवा सकती है, उसके बारे में बताता हूँ। आप इसको, इसको अभ्यास करने की कोशिश करें, इससे भी आपको आउट ऑफ बॉडी का एक्सपीरियंस होने में सहायता मिलेगी। इसमें आपको क्या करना है, बहुत सिंपल। सबसे पहले आप बेड के ऊपर या अपने ज़मीन के ऊपर मैट लगाकर शवासन में लेट जाएं और अपने पूरे शरीर को एकदम से ढीला छोड़ दें। कहीं पर भी पूरे शरीर में कोई तनाव ना हो, कोई टेंशन ना हो, कोई स्ट्रेस ना हो, शरीर का कोई मसल कहीं पर भी स्ट्रेस में, अकड़ाव में ना हो, तनाव में ना हो। पूरे शरीर को जितना ज़्यादा आप रिलैक्स कर सकते हैं, शांत कर सकते हैं, उतना आप शांत करें अपने भावों के द्वारा, अपने प्रयासों के द्वारा। जब आपका पूरा शरीर एकदम से गहरे रूप से विश्राम में हो जाए, फिर आप अपने श्वास को शांत करें, अपनी ब्रीदिंग को इतना रिलैक्स होने दें, अपनी आती जाती सांस को जितना हो सके शांत होने दें। और जब आपकी ब्रीदिंग भी शांत हो जाए, शरीर आपका पहले ही शांत हो चुका है, तो फिर अपने विचारों को शांत करें। जितना हो सके धीरे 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 अपने विचारों को शांत करते जाएं, शांत करते जाएं। और जब आपका शरीर बिल्कुल शांत हो जाए, श्वास आपकी बिल्कुल शांत हो जाए, मन जब आपका बिल्कुल शांत हो जाए, फिर आपने असली काम करना है। क्या? तब आप एक कल्पना करें, विजुलाइजेशन करें कि आपके सारे शरीर की ऊर्जा आपकी नाभि पे इकट्ठा हो रही है। ऐसा भाव करें बार बार रिपीट करते हुए कि मेरी सारे शरीर की प्राण ऊर्जा मेरी नाभि चक्र पर एकत्रित हो रही है। तो जब आप ऐसा भाव करते जाएंगे, रिपीट करते जाएंगे, तो धीरे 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 कुछ दिनों में आपको वाकई ही उस स्थान पर, नाभि पर आपकी प्राण ऊर्जा संग्रहित होनी शुरू हो जाएगी। तो जब आपकी प्राण ऊर्जा आपके नाभि पर इकट्ठी होने की अनुभूति सघन होनी आपको शुरू हो जाए, तब एक दिन आप आदेश करें अपने ही शरीर को कि मैं अपने स्थूल शरीर से अलग होना चाहता हूँ। और इस भावना को आप दोहराते रहें कि मैं अपने स्थूल शरीर से अलग होना चाहता हूँ। तो एक दिन आप अपने स्थूल शरीर से ऐसा संकल्प करते ही, विचार करते ही अलग हो जाएंगे और फिर आपको फिर वो सभी अनुभव होंगे जो out of body experience के दौरान होते हैं। और जब आप इस प्रकार का अनुभव कर लें पर्याप्त समय तक, और जब आपका दिल करे कि अब आप अपने स्थूल शरीर में वापस आना चाहते हैं, तो जैसे आपने संकल्प किया था स्थूल शरीर से बाहर निकलने के लिए, ऐसे ही आप दोबारा संकल्प करें, दोबारा आदेश दें अपने शरीर को कि मैं अपने स्थूल शरीर में वापस आना चाहता हूँ। तो जब आप ऐसा आदेश देंगे स्थूल शरीर में वापस आने के लिए, तो आदेश देते ही आप अपने स्थूल शरीर में वापस आ जाएंगे। तो इस प्रकार से आपका ये अनुभव कंप्लीट हो जाएगा। अब आपके अंदर प्रश्न उठेगा, कई लोग डाउट करते हैं कि अगर हम शरीर से बाहर तो निकल जाएंगे, लेकिन अगर दुर्घटनावश अगर हम शरीर में वापस ना आ पाए तो? लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्यों? उसके कुछ कारण हैं। सबसे पहला कारण कि जब तक हमारे मन में जीवेशना है, जीने की इच्छा है, तब तक हमारी आत्मा शरीर को छोड़ती नहीं है। तो उस जीवेशना के कारण ही, जीने की इच्छा के कारण ही हमारा सूक्ष्म शरीर स्थूल शरीर की ओर वापस खींचा चला आता है। जैसे चुंबक लोहे को खींच लेती है, ऐसे ही हमारी जीवेशना के कारण हमारा स्थूल शरीर सूक्ष्म शरीर को वापस अपने में खींच लेता है। तो इसमें डरने की बात नहीं है। दूसरा कारण क्या होता है कि संदेह, हम डाउट करने लग जाते हैं। जिस दौरान आपको ये अनुभव हो रहा होता है उस दौरान भी आपको डाउट आ सकता है कि क्या ये अनुभव सच्चा है या झूठा है, हो भी रहा है या नहीं हो रहा है, कहीं मैं स्वप्न तो नहीं देख रहा हूँ।
और जैसे ही आप ये, आपके अंदर ये संशय आया, डाउट आया, आपका अनुभव खत्म हो जाएगा, आप अपने स्थूल शरीर में वापस आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये अनुभव तभी होता है जब आपका अवचेतन मन सक्रिय होता है और चेतन मन अर्ध निंद्रा में होता है या अर्ध जागृत होता है। लेकिन डाउट के आते ही चेतन मन की सक्रियता बढ़ जाती है और वो अनुभव खत्म हो जाता है। ऐसे ही तो सपने में भी होता है। आपने देखा होगा कई बार आप स्वप्न देख रहे होते हैं और अचानक आपके मन में डाउट हो जाता है कि क्या ये सच में हो रही है बात या मैं सपना देख रहा हूँ। और जैसे ही आपके अंदर डाउट आता है वो सपना टूट जाता है। क्यों? क्योंकि स्वप्न हमें अवचेतन मन में आता है और तभी आता है जब चेतन मन सोया हो और अवचेतन मन जागृत हो, और डाउट के आने से चेतन मन सक्रिय हो जाता है, जिससे कि स्वप्न टूट जाता है। तो यही चीज़ हमारे अनुभव के दौरान भी होती है। दूसरा, कई बार आपको क्या होता है कि आपको डर भी लग सकता है कि मैं यही जो आप अभी बात मैंने आपको बताई कि कहीं मैं शरीर में वापस ही ना आऊं, तो जो डर भी है वो भी चेतन मन का हिस्सा है। अचेतन में हमें डर नहीं लगता है। तो जैसे ही आपको अंदर भय आया कि कहीं मैं शरीर में वापस आ पाऊंगा या नहीं आ पाऊंगा, तो आप वापस ही आ जाएंगे, क्योंकि आपका भय ही आपको इस अनुभव में वापस ले आएगा। तो इसलिए इसमें ऐसा कोई डरने वाली बात नहीं है। और जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया कि आप इच्छा, आपकी इच्छा ही आपको स्थूल शरीर में वापस ले आएगी। आप इच्छा करेंगे तो शरीर में वापस आ जाएंगे और इच्छा करेंगे तो शरीर से बाहर निकल जाएंगे। और वैसे भी हमारा अवचेतन मन स्वयं ही सुरक्षा के मद-, मद्देनज़र ये अपने सब इंतजाम करके लगता है, रखता है कि आपको शरीर में वापस भी लेके आना है, तो उसमें आपको इतना कंसर्न करने की ज़रूरत नहीं है। और कुछ लोग आ, बोलते हैं कि इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं इस विधि को करने के, out of body experience को करने के। निश्चित ही होते हैं, लेकिन वो तब होते हैं जब आप बहुत ज़्यादा इस अनुभव को करने लग जाएं। जनरली अगर ध्यान साधना के दौरान कभी दो चार बार आपको कभी ऐसा अनुभव कभी साल छः महीने में हो जाए तो उससे आपके स्वास्थ्य पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन जब आप नियोजित रूप से इसको करना शुरू कर दें और ये बारंबार आप इस अनुभव को करना शुरू कर दें, तो क्या होता है एक्चुअली जब सूक्ष्म शरीर स्थूल शरीर से बाहर निकलता है और जब वो वापस आता है तो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट सेम पैटर्न में वापस फिट नहीं हो पाता है। कहीं ना कहीं कुछ एम एम की कमी रह जाती है, कुछ हल्का सा फिटिंग में कमी रह जाती है, जिसकी वजह से वो उसमें कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आने शुरू हो जाते हैं। वो साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं कि आपके छाती के बाल, सिर के बाल सफ़ेद होने शुरू हो सकते हैं, कुछ बाल झड़ भी सकते हैं आपके, और चेहरे पर प्रौढ़ता आ सकती है, थोड़ा बुढ़ापा दिखने लग सकता है, आपका रंग थोड़ा सांवला हो सकता है, आपका वज़न कम हो सकता है। तो इस प्रकार के छोटे-मोटे थोड़े से साइड इफ़ेक्ट्स आपके आ सकते हैं। लेकिन जो व्यक्ति एडवांस पोजीशन में पहुंच जाता है, जो इतनी बड़ी साधना की अवस्था में पहुंच जाता है कि वो जब चाहे शरीर से बाहर निकल जाए और जब चाहे शरीर में अंदर आ जाए, तो उसके लिए बातें बातें इतनी मायने नहीं रखती हैं कि बाल झड़ रहे हैं, बाल सफ़ेद हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि अब वो इतने बड़े लेवल पे पहुंच चुका है कि वो अपनी आत्मा को जान चुका है। वो ये देख रहा है कि ये मैं स्थूल शरीर तो हूँ ही नहीं, मैं तो सूक्ष्म शरीर हूँ, मैं तो आत्मा हूँ। तो आत्मा की तो कभी मृत्यु ही नहीं होती। तो जिस व्यक्ति ने अजर अमर आत्मा के दर्शन कर लिए, वो इन चीज़ों से विचलित नहीं होता है, स्थूल शरीर की सौंदर्य संबंधी समस्याओं से वो विचलित नहीं होता। तो उसके लिए ये चीज़ें कोई मायने नहीं रखती हैं। तो इसलिए साइड इफ़ेक्ट्स का आप इतना कंसर्न ना करें और ना ही अपने मन में किसी प्रकार का डर और भय लेके आएँ कि मैं वापस आ पाऊँगा शरीर में या नहीं आ पाऊँगा। तो ये मैंने कुछ बातें की हैं और आपको इससे जुड़ी थोड़ी जानकारी दी है कि out of body experience आप किस प्रकार से कर सकते हैं और किस तरह की आप इसमें सावधानियों को रख सकते हैं। फिर भी अगर आपको कोई बात लगता है कि मुझे बतानी रह गई है तो आप मेरे से कमेंट्स में पूछ पूछ सकते हैं और आप इसका प्रैक्टिकल अनुभव करें, आप इसकी प्रैक्टिकल कोशिशें करें, आप इसमें ज़रूर सफल होंगे। धन्यवाद।